कि अग्वाद कि अग्वाद कोटवाली थाने में अभी कुछ देद पहले एक तहरीर प्राप्ट थी सीमेश की इसमें उनके तहरीर का जो कंटेंट था कि उसमें यहां पर काम करने वाली जो नर्स है उनके दोरा ये आर्रोप लगाया गया है जिसमें यहां पर कुछ लोग एडमिट है जो कुरोना से संबंदित जो आइसलेशन वार्ड में और उनके दोरा उनके साथ गलत हरकत की गई है और जो दवा चल लए उसमें सहयोग नहीं किया जा रहा है इस तहरीर और इस कंटेंट की जांच के लिए हम और रेडियम सिटी नहीं किया है और दवा में जो भी दवावा देते हैं वों लोग सहयोग नहीं करते हैं और कुछ अश्लील विवहार करते हैं इस तरह का आरोप है उसके हम लोग याज कर रहे हैं चीफ मैडिकल सुपरेटेंडेंट दौरा एक पत्र प्राप्त हुआ है जिसमें जो आईसले इस तो सेवन्टी टू सेवन्टीवन दर्च किया गया है इन्वेस्टिगेटर को जो विवेचक है उसको सीग्र ही साक्षों के आदार पर विवेचना के निस्तान है तू आदिशित कर दिया गया है सर कुछ खबर मिली थी कि सीमस साथ ने कम्रेंट दिये क्या कम्रेंट इस ताने में अभी कुछ देद पहले एक तहरीर प्राप्त हुए तिस इसमें उनके तहरीर का जो कंटेंट था कि उसमें यहां पर काम करने वाली जो नर्स हैं उनके दारा यह आरोप लगाया गया है ज सहयोग नहीं किया जा रहा है इस तहरीर और इस कंटेंट की जांच के लिए हम और रेडियम सिटी साहब यहां आप देख रहे हैं मौके पर हैं जांच की जा रही है शीक अभी कंटेंट के हिसाफ जो यह पिच्छिजविदी करवाई है कि तरह के डिमांड की जा रही थी मै मेडिकल सुपरेटेंडेंट द्वारा एक पत्र प्राप्त हुआ है जिसमें जो आइसोलेशन वार्ड में लोग हैं उनके विरुद कतिपाय आरोप लगाए गये हैं जिन आरोपों के आधार पर ठाना पर एक मुकदमा पंजीकृत किया गया है जो कि अंतरकत धारा 354-294-50 दर्ज किया गया है इन्वेस्टिगेटर को जो विवेचक है उसको शीग रही साक्षों के आधार पर विवेचना के निस्तान हेतु आदिशित कर दिया गया है कोतवाली थाने में अभी कुछ देद पहले एक तहरीर प्राप्त विए इसमें उनके तहरीर का जो कंटेंट था कि उसमें यहां पर काम करने वाली जो नर्स हैं उनके दोरा यह आरोप लगाया गया है जिसमें यहां पर कुछ लोग एडमिट हैं जो कुरोना से समंदित जो आइसलेशन वार्ड में और उनके दारा उनके साथ गलत हरकत की गई है और जो दवा चल रही है उसमें सहयोग नहीं किया जा रहा है इस तहरीर और इस कंटेंट की जांच के लिए हम और रेडियम सिटी साहब यहाँ आप देख रहे हैं मौके पर हैं जांच की जा रही है शीक नहीं करते हैं और कुछ अश्लील विवहार करते हैं इस तरह का आरोप है उसके हम लोग याज कर रहे हैं जिसमें जो आइसलेशन वार्ड में लोग हैं उनके विरुद कतिपाय आरोप लगाए गए हैं जिन आरोपों के आधार पर ठाना पर एक मुकदमा पंजिक्रित किया गया है जो कि अंतरकत धारत 354-294-509-269-270-271 दर्ज किया गया है इन्वेस्टिगेटर को जो विवेचक है उसको शीग रही साक्षों के आधार पर विवेचना के निस्तान हेतु आदिशित कर दिया गया है सर कुछ ख़बर मिली थी कि सीएमस साथ ने कम्तिए कोटवाले में क्या कम्तिए कोटवाली थाने में अभी कुछ देद पहले एक तहरीर प्राफ्ट हो जिसमें नके तहरीर का जो कंटेंट था कि उसमें यहां पर काम करने जो नर्स उनके दारा यह आरोप लगाया गया है जिसमें यहां पर कुछ लोग एडमिट है जो कुरोना से संबंदित जो आइसलेशन वार्ड में और उनके दारा उनके साथ गलत हरकत की गई है और जो दवा चल रही है उसमें सहयोग नहीं किया जा रहा है इस तहरीर और इस कंटेंट की जांच के लिए हम और रेडियम करते हैं इस तरह का आरोप है उसके हम लोग याज कर रहे हैं जिसमें जो आइसलेशन वार्ड में लोग हैं उनके विरुद कतिपाय आरोप लगाए गए हैं जिन आरोपों के आधार पर ठाना पर एक मुकदमा पंजिक्रित किया गया है जो कि अंतरकत धारा 354-294-509-269-270-271 दर्ज किया गया है इन्वेस्टिगेटर को जो विवेचक है उसको सीग रही साक्षों के आधार पर विवेचना के निस्तान हेतु आदिशित कर दिया गया है सर बाताने में पहले के तहरीर का जो कंटेंड करने वाली जो नर्स उनके दरा ये आरोप लगाया घिया है जिस्पे यहां पर कुछ लोग एडमिट है जो क्रोणा से संबंदित जो आइसलेशन वार्ड में और उनके दारा उनके साथ गलत हरकत की गई है और जो दवा चल रही है उसमें सहयोग नहीं किया जा रहा है इस तहरीर और इस कंटेंट की जांच के लिए हम और रेडियम सिटी साहब यहां आप देख रहे हैं मौके पर हैं जांच की जा रही है शीग में जो भी दवावा देते हैं और लोग सहयोग नहीं करते हैं और कुछ अश्लील विवहार करते हैं इस तरह का आरोप है उसके हम लोग याज कर रहे हैं चीफ मैडिकल सुपरेटेंडेंट द्वारा एक पत्र प्राप्त हुआ है जिसमें जो आइसलेशन वार्ड में लोग किया गया है इन्वेस्टिगेटर को जो विवेचक है उसको सीग रही साक्षों के आदार पर विवेचना के निस्तान हेतु आदिशित कर दिया गया है